IGNOU ने दिसंबर 2022 एग्जामिनेशन के रिजल्ट का एक नया अपडेट पब्लिश कर दिया है, जिसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। रिजल्ट चेक करने के लिए आपको हमारे वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक नीचे दिया हुआ है और यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा दिसंबर दो हज़ार बाईस रिजल्ट्स। इस पर आप क्लिक करेंगे तो रिजल्ट के बारे में सभी जानकारी आप यहां पर हिंदी में पढ़ सकते हैं। और रिजल्ट आपको चेक करना है तो यहां पर आपको मिल जाएगा लिंक, इस पर आप क्लिक करेंगे और ये पेज ओपन हो जाएगा। IGNOU ने दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन के रिजल्ट का तीसरा अपडेट 28 दिसंबर 2022 के डेट में अपडेट किया है। यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर डालने के बाद आप अपना अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। और रिजल्ट चेक करने के बाद आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके कितने सब्जेक्ट का रिजल्ट आ चुका है और कितने सब्जेक्ट का रिजल्ट अभी पेंडिंग है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनके एग्जाम का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। यहाँ पर मैं आपको पेज को रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बीएसजी प्रोग्राम के स्टूडेंट है और इन्हें 100 में से 70 नंबर दिया गया है। सब्जेक्ट कोड है बी एच आई सी एक सौ तैंतीस। इनका देख सकते हैं बी टी एस प्रोग्राम के स्टूडेंट है और 100 में से संतावन नंबर दिया गया है। इनका भी पेज मैं आपको रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ। साथ ही में इनका रिजल्ट आप देख सकते हैं, ये बी कॉम ए एफ प्रोग्राम के स्टूडेंट है और 100 में से अड़सठ नंबर दिया गया। सब्जेक्ट कोड है बी एस एच एफ एक सौ एक। इसके अलावा इनका देख सकते हैं ये भी बी एच जी प्रोग्राम के स्टूडेंट है और इन्हें जो है 100 में से तिरपन नंबर दिया गया है। इनका देख सकते हैं, सभी पेज में आपको रिफ्रेश करके दिखा देता हूं। और अभी जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं तो यहाँ पर अभी का आप टाइम भी देख सकते हैं। इनका रिजल्ट आप देख सकते हैं 100 में से चौसठ नंबर दिया गया है। इनका रिजल्ट आप देख सकते हैं, इन्हें जो है 100 में से इकसठ नंबर दिया गया है, बी एच जी प्रोग्राम के स्टूडेंट है। इसके अलावा इनका देख सकते हैं और इनका भी रिजल्ट आप देख सकते हैं। और जिनका भी रिजल्ट अभी मैंने आपको दिखाया है, इन सभी स्टूडेंट का जो रिजल्ट है जब फर्स्ट अपडेट आया था 20 दिसंबर को, तो उसी समय इनका रिजल्ट डिक्लेयर किया गया था। बाकी आज जो नया अपडेट आया है दिसंबर 2022 सेशन एग्जाम के रिजल्ट का 28 दिसंबर 2022 के डेट में, तो इसमें आपके कितने सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और इसके अलावा अगर आपने एग्जाम दिया है और अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आपको परेशान नहीं होना है। IGNOU में जो रिजल्ट है वो धीरे धीरे आता है, एक बार में सभी स्टूडेंट का रिजल्ट नहीं आता है। अभी आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आपको अगले अपडेट का वेट करना होगा।